तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है। ये एक क्वेश्चन है, इसमें बेसिकली बच्चे इसको डाउट में लेके आते हैं तो इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। ये कहता है कि एक अपना वाई डी एस सी सेटअप है, आ, उसमें कहता है intensity at a point on screen. और देखो स्क्रीन पे जहाँ पे path difference delta x lambda है, वहाँ पे इंटेंसिटी जो है आई जो है वो के मान लेता हूँ, ठीक है ना। मतलब ये दिया हुआ है पाथ डिफरेंस लैम्डा तो इंटेंसिटी के है, लैम्डा इंटेंसिटी ऑफ लाइट। अब जो पाथ डिफरेंस है डेल्टा एक्स मैंने चेंज किया, कितना किया और लैम्डा बाई फोर, तो ये इंटेंसिटी वहाँ पे चेंज हो गया I dash, और उस I dash की मुझे कैलकुलेशन करनी है के के टर्म में। समझ में आ रहा है? ये आप पढ़े होगे ना बेसिक सेटअप। यहाँ से अपना जो दो सोर्स होता है, यहाँ से एस वन होते हैं, एस टू होते हैं, और यहाँ से लाइट रेज आएगी जो पॉइंट पी है, पॉइंट पी पे सुपर पोजीशन हुआ होगा, और I hope कि आप ये पढ़े होगे, ठीक है ना। तो ये तो इस पॉइंट पी पे जो पाथ डिफरेंस है वो अगर अलग अलग दो कंडीशन में दिया हुआ है, लाइट सेम wavelength लैम्डा यहाँ दोनों में यूज हो रहा है, तो हमें इंटेंसिटी निकालना। देखो इंटेंसिटी निकालने का बेसिक फार्मूला क्या है, इंटेंसिटी निकालने का जो बेसिक फार्मूला है, इंटेंसिटी किसी भी पॉइंट पर, पॉइंट पी पे, वो होता है सोर्स से इंटेंसिटी। मान लो यहाँ से आई नॉट जा रही है तो यहाँ से भी आई नॉट ही जाती है, तो I one plus I two plus यहाँ से two I one I two under root, यहाँ से फेज का डिफरेंस इन दोनों में कॉस फाई। अब यहाँ से वाई डी एस सी कर रहा हूँ तो इंटेंसिटी एट पॉइंट पे पी केस फर्स्ट में, केस फर्स्ट को सॉल्व कर रहा हूँ, तो हमें फेज डिफरेंस की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, समझ में आ गया। तो केस फर्स्ट के लिए फेज डिफरेंस तुम निकाल लो, तो phase difference delta phi is equal to two pi lambda और यहाँ से multiplied by delta x path difference, तो टू पाई यहाँ से लैम्डा और यहाँ से पाथ डिफरेंस अपना कितना है लैम्डा, तो लैम्डा में लैम्डा को मतलब टू पाई, तो डेल्टा फाई की वैल्यू आ जाएगी टू पाई। तो जो intensity at the point P यहाँ पे दिया हुआ है, intensity at the point P वो के के बराबर है, और दोनों इंटेंसिटी से मैं आई नॉट आई नॉट मान लिया, तो ये टू आई नॉट और आई नॉट का स्क्वायर अंडर रूट और कॉस यहाँ से टू पाई, तो यहाँ से टू आई नॉट ये आ जाएगा, दैट is यहाँ से के और यहाँ से प्लस टू आई नॉट और कॉस पाई जो है, कॉस टू पाई की जो वैल्यू है cos two pi equal to cos zero के इक्वल होता है, वन के बराबर आ जाएगा। तो ये वाली चीज़, तो यहाँ से जो इंटेंसिटी जो सोर्स से निकल रही थी वो आ जाएगी के बाई फोर, ठीक ना। ये वाली चीज़ जो एक सोर्स से इंटेंसिटी निकल रही थी वो मुझे कैलकुलेशन में आ गया के बाई फोर। तो I hope कि ये समझ में आ गया होगा। पार्ट फर्स्ट, पार्ट टू इसी तरह से हम लोग करते हैं, क्योंकि हमें के के टर्म में चाहिए। तो मैं यहाँ पेन बदल लेता हूँ, आपको थोड़ा सा फील आ जाएगा दूसरे कलर का, हरियाली।
ठीक है। तो यहाँ से ये केस टू जो है, केस टू में जो है इंटेंसिटी अब मान लेता हूँ I dash है, तो इंटेंसिटी आई नॉट प्लस यहाँ पे आई नॉट प्लस टू यहाँ से आई नॉट और आई नॉट, और यहाँ से केस टू का फेज डिफरेंस जरूरत पड़ेगा। तो delta phi phase difference is equal to two pi lambda, और पाथ डिफरेंस यहाँ लैम्डा बाई टू दिया है, तो यहाँ से जो lambda by two lambda by lambda ने लैम्डा को, तो यहाँ से फेज डिफरेंस पाई आ गया। बात आ गया समझ में, पाई ही तो था, एक बार चेक कर लो। आ, कितना था, लैम्डा बाई टू नहीं था, हाँ देखो गलत हो रहा है, लैम्डा बाई फोर था, तो लैम्डा बाई फोर था तो ये पाई बाई टू का फेज का डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो अब इंटेंसिटी यहाँ से जो मिलेगी I dash जो हमें चाहिए, तो यहाँ से टू आई नॉट, यहाँ से प्लस यहाँ से टू आई नॉट और यहाँ से cos pi by two, cos pi by two की जो वैल्यू है बच्चों वो ज़ीरो होती है, तो यहाँ से टू आई नॉट की बराबर आ जाएगी। और आई नॉट को इसको मुझे के के टर्म में लिखना है, तो टू आई नॉट की वैल्यू यहाँ से के बाई फोर है, तो के बाई टू इंटेंसिटी मुझे दिखेगी फाइनली। तो अगर के बाई टू दिखेगी तो कौन सा यहाँ से ऑप्शन सही हो जाता है, तो के बाई टू मतलब अपना सी ऑप्शन सही हो जाता है। तो I hope कि आपको मज़ा आ गया होगा। Thank you.